क्या आप योग को हिंदू धर्म या हिंदू विचारधारा का एक हिस्सा नहीं समझते? क्योंकि बहुत से लोग कह रहे हैं कि योग मुस्लिम धर्म के या इसाई धर्म के खिलाफ है. इकेश्वरवादी धर्मों में आप सिर्फ एक भगवान को ही पूछते हैं और योग उसका उल्टा है. देखिए योग में किसी भी तरह की पूजा नहीं होती. वैसे भी मैं आपको बता दूँ, एतिहासिक रूप से योग सभी धर्मों के आने के पहले से मौजूद है. ये पंदरा हजार साल से अधिक पुराना है. जब आदी योगी ने पहले योग सूत्र दिये थे. पंदरा हजार साल पहले इंसानों के लिए धर्म जैसी कोई चीजी नहीं थी. उस समय उन्होंने समझाया कि इस इंसानी तंत्र को कैसे हम उच्चतम स्तर तक ले जा सकते हैं. ताकि एक ऐसा अनुभव पैदा हो. देखे, खुश रहना अपने आप में कोई लक्ष नहीं है. अगर आप अपने खुद के स्वभाव से ही खुश हैं, तो इसका मतलब है कि आपके अंदर दुखी होने का डर चला गया है. जब दुखी होने का कोई डर नहीं हो, सिर्फ तभी आप अपने जीवन को पूरी तरह से जी पाएंगे. नहीं तो आप हमेशा आधा कदम ही बढ़ाएंगे. आप जिने धर्म कह रहे हैं, वो ज़्यादा तर दुखी होने के डर का नाजायस फाइदा उठा रहे हैं. तो योग उस बारे में नहीं है. या आपको दुखी होने के डर से आजाद करता है. या आपको किसी भी सत्ता के बंधन से मुक्त करता है. चाहे वो गुरू हो, कोई संगठन हो या भगवान हो, या आपको उन सबसे मुक्त करता है. तो इस माइने में आप कह रहे हैं कि योग हिंदू धर्म या हिंदू फिलोसफी से भी पुराना है ये 15,000 साल से अधिक पुराना है, सबसे पहले इसलिए इसे सीमाओं में नहीं बांधा जा सकता नई, सबसे पहले हमें ये समझना होगा क्या आप मुझे बता सकते हैं कि हिंदू फिलोसफी क्या है हर को इसके बारे में बात कर रहे है कृपया मुझे बताईए कि क्या है हिंदू फिलोसफी यहां हजारों तरह की चीज़ें हो रही है क्योंकि हिंदू एक भौगोलिक पहचान है हिमालय और हिंदु सागर हिंद महा सागर को पहले इसी नाम से जाना जाता था इनके बीच के जो भूमी है वो भूमी हिंदु है तो जो भी इस भूमी पर पैदा हुआ वो हिंदु है इस धर्ती पर पैदा हुआ केंचुआ भी एक हिंदु केंचुआ है जब आप कहते हैं कि अफ्रीका में पैदा हुआ हाथी अफ्रीकी हाथी है तो ये हिंदू केंचुआ क्यों नहीं है? चूंकि अब आप राजनीतिक जमेलों में उलज गए है और उस वज़े से कहते हैं कि हिंदू का मतलब ये है, वो है नहीं, ये एक भौगोलिक पहचान है क्योंकि हम लोगों को एहसास हो गया था इन भौगोलिक पहलूओं के बिना हम फल फूल नहीं सकते थे हिमाले और हिंद महासागर के बिना हाँ, इन दोनों चीजों ने हमारी रक्षा की हम पांच-छे हजार सालों से चैन की जिन्दगी सिर्फ इन दोनों की वज़े से ही जी रहे थे तो हम इन दोनों को आदर की दृष्टी से देखने लगे मैं आपके ही तर्क को आगे बढ़ाता हूँ अगर कोई इनसान पाकिस्तान में पैदा हुआ है या नेपाल या बांगलादेश या भूटान या श्रिलंका में या उत्तर प्रदेश में जन्मा कोई मुसल्मान या केरल में पैदा हुआ कोई इसाई वो सभी हिंदू है भागोलिक दृष्टी से ठीक है पर ज़रूरी नहीं है कि देखे सबसे पहले मुझे ये वताईए कि हिंदू धर्म या हिंदू फिलोसफी क्या है क्या आप जानते हैं नहीं इसलिए तो मैं आपके पास आया हूँ यही तो मैं कहा रहा हूँ ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप नहीं जानते सबसे बड़े विद्वान से पूछिए क्या वो जानता है कि हिंदू फिलोसफी क्या है ऐसी कोई चीज ही नहीं है क्योंकि ये एक ऐसी भूमी है जिसने हर तरह की फिलोसफी को जन दिया है हर तरह की क्योंकि ये हमेशा से खोज करने वालों की भूमी रही है विश्वास करने वालों की नहीं इस देश में परम लक्षे हमेशा मुक्ती या आजादी रहा है भगवान कभी नहीं कभी कोई विश्वास प्रणाली नहीं रही हमेशा सवाल उठाना, हर चीज़ पर विवात करना, खोच करना ही यहाँ पर जीवन का तरीका रहा है. तो हिंदु धर्म जैसी किसी चीज़ का सवाली कहां उठता है? सिर्फ मुकाबले में, राजनीते खोड में, आप खुद को ये या वो कह रहे हैं. झाल झाल